नमस्कार बच्चों, आज हम पाठ पाँच भाषा अभ्यास का करेंगे। तो सबसे पहले देखिए बच्चे, सब आप अपने पेंसिल और बुक निकाल कर रखें। प्रश्न नंबर एक देखें, नीचे दिए गए चित्रों के नाम लिखिए। अब ये चित्र देखकर आपने इनके नीचे जगह बनी हुई है, इसके नीचे आपने इनके नाम लिखने हैं। नाम शुद्ध लिखेंगे और साफ सुंदर हैंडराइटिंग से काम करेंगे। ये क्या है? कुत्ता। कुत्ता, कुत्ता में आधा त और पूरा त आता है, कुत्ता। ये क्या है? पोटली। क्या लिखेंगे यहाँ पर? पोटली। नेक्स्ट, सिपाही। क्या है ये? सिपाही। टॉर्च, नीचे यहाँ लिखेंगे स्पेस में टॉर्च। ये चांद डालेंगे, बिंदु नहीं लगानी, चांद डालेंगे, टॉर्च। अंग्रेजी का शब्द है, आ की आवाज़ देता है ये चांद जो है, अ की आवाज़ देगा, टॉर्च। ये क्या है? पूरियाँ। पूरी एक होती तो पूरी होता। अब यहाँ पर सब बच्चे समझने वाली बात है कि प्लेट में दो पूरियाँ हैं, तो यहाँ पे पूरी नहीं लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे? पूरियाँ, पूरियाँ। अब देखो यहाँ पर एक होता तो बड़ी की मात्रा लगी है। वचन बदलते समय आपने ध्यान देना है कि एक वचन के लिए बड़ी ई की मात्रा लगी है, पूरी, लेकिन जब बहुवचन में जाते हैं तो यही मात्रा जो आपकी ये कैसे आगे चली जाती है, छोटी ई की मात्रा हो जाती है, तो पूरियाँ। ठीक है, सब बच्चों ने ध्यान देना है इस चीज़ का कि आपने वचन बदलते समय पूरी, पूरियाँ, बहुवचन बनाते समय बड़ी ई की मात्रा किसमें बदल जाती है? छोटी ई की मात्रा में बदल जाती है। नेक्स्ट है चारपाई, चार पाई। नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो, सही शब्द से खाली जगह भरिए। यहाँ पर आपने खाली जगह भरनी है, ऑप्शन दी हुई है पीछे, जो सही ऑप्शन जो है आपने उसको ऊपर राइट का चिन्ह भी लगाना है और यहाँ पर भी लिखना है। तो सब बच्चे ध्यान दें। का चोर डर के मारे डैश लगा, कांपने या रोने? कांपने। यहाँ पर राइट का निशान लगाएंगे, क्या लगाएंगे? राइट का निशान, सही। ख, दीपक का डैश जन्मदिन था, पांचवा या छठा? पाठ पढ़ा था हमने, तो कौन सा पढ़ा था हमने? छठा। छठा के ऊपर राइट का निशान और यहाँ पर भी राइट का निशान। दीपक का छठा जन्मदिन था।
पिल्ले का नाम डैश था, कालू या लालू? क्या था, हमने क्या पढ़ा था? लालू। राइट का निशान लालू पर, और यहाँ पर आपने लिखना है खाली जगह पर, पिल्ले का नाम लालू था। नेक्स्ट घ, चोर डैश पर चढ़ गया, छत या पेड़? किसके ऊपर चढ़ गया था? पेड़ पर। राइट का निशान लगाएंगे पेड़ पर। अब फिर यहाँ लिखेंगे खाली जगह पर, चोर पेड़ पर चढ़ गया, है ना। लालू ने दीपक की डैश खींची, रजाई या चादर? क्या खींची थी? रजाई। रजाई पर राइट का निशान, और यहाँ पर हम बीच में खाली जगह पर लिख देंगे इसे, लालू ने दीपक की रजाई खींची। हो गया क्लियर? नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर तीन। दिए गए शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए। बहुवचन यानी कि एक वचन दिए हुए हैं, आपने बहुवचन बनाने हैं, तो आपका ध्यान रखना है कि बहुवचन में आपने मात्राओं का ध्यान रखना है। मैंने बताया था ना अभी कि एक वचन में बड़ी की मात्रा होती है और बहुवचन में क्या हो जाता है, छोटी ई की मात्रा हो जाती है। ठीक है, अब इन बातों का हम ध्यान देकर बहुवचन लिखेंगे। बहुवचन होता है अनेक, एक से ज़्यादा। एक वचन एक चीज़ का दर्शाता है और बहुवचन में बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। जैसे यहाँ पे का लिखा है पूरी, पूरियाँ, ख टोकरी, टोकरियाँ। आप देखो यहाँ पे मात्रा बदल रही है, बड़ी की मात्रा जो है छोटी की मात्रा में जा रही है। ठीक है, रजाई, रजाइयाँ। अब रजाई देखो ध्यान दे, यहाँ पे बड़ी की मात्रा है तो यहाँ पर छोटी की मात्रा में आ रही है। रजाइयाँ, ज के नीचे बिंदु लगानी है, ज या नुक्ता, इस बिंदु को क्या बोलते हैं? नुक्ता। क्या बोलते हैं? नुक्ता। नेक्स्ट, कुत्ता, कुत्ते, क्या है? कुत्ते। दरवाजा, दरवाजे। तकिया, तकिए। ठीक है, हो गया क्लियर। दरवाजे यहाँ पर एक ही मात्रा है, दरवाजे। नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर चार, उदाहरण के अनुसार शब्द छांट कर लिखिए। अब ये उदाहरण दिया हुआ है, शब्द दिए हुए हैं पिंक वाले बॉक्स में, मैं पढ़ रही हूँ, ध्यान दें आप। बस्ता, प्याज, बिस्तर, दोस्त, प्याला, प्यास, सस्ता, प्यार। अब यहाँ पर बहुत सारे ये शब्द दिए हुए हैं, इसमें कुछ शब्दों में प आधा और य लगा हुआ है और कुछ शब्दों में आधा स और त लगा हुआ है। तो आधा प और या से प्यार शब्द बन रहा है, ऐसे आपने शब्द ढूँढने हैं। और आधा स और त लगा हुआ है, ऐसे शब्द लिख लिखने हैं, देखकर ढूँढने हैं। जैसे यहाँ पर बिस्तर दिया हुआ है, तो ये दो शब्द तो इनमें से, ये जो ऊपर बॉक्स है इसमें से हमने ढूंढ कर लिख रखे हुए हैं, उदाहरण दिए हुआ है, लेकिन बाकी शब्द आपने ढूंढ कर वैसे ही लिखनी है। अब आधा प और य वाला बस्ता, पहला शब्द आता है बस्ता। बस्ता में क्या है कि आधा स और त आ रहा है, बस्ता, तो नीचे यहाँ पर लिखिए बस्ता। सा आधा और त वाली जगह पर लिखेंगे बस्ता। प्याज, प आधा और य, प्याज यहाँ ऊपर आएगा। फिर प्याला, बिस्तर लिखा हुआ था। दोस्त, दोस्त कहाँ आ जाएगा? यहाँ पे आधा स और त वाले में आ जाएगा। फिर प्याला, इससे ऊपर प और य वाले में प्याला। फिर नेक्स्ट में प्यास, आधा प और यास वाले में प्यास। उसके बाद है सस्ता, सस्ता कहाँ जाएगा? यहाँ पर। तो आपके क्लियर हो गए सारे सारे शब्द आगे, क्योंकि प्यार और बिस्तर तो पहले से ही उदाहरण में दिया हुआ है, इसमें छांट कर लिखे हुए हैं, तो बाकी शब्द आपके कंप्लीट हो गए सारे सारे। हो गया क्लियर? तो बहुत इजी है, ध्यान रखना है आपने कि आधा प और य वाले कौन से शब्द हैं इस बॉक्स में से ढूंढ कर ऊपर वाले में लिखने हैं, और आधा स और त वाले स्त वाले कौन से वो शब्दों को नीचे लिखने हैं आपने। अब आ जाइए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच, शब्द सीढ़ी पूरी कीजिए। ये सीढ़ी बनी हुई है, इसको हमने पूरा करना है। यहाँ पर चित्र भी दिए हुए हैं, ठीक है, इन चित्रों को भी हमने देखकर उन्हीं शब्दों से हमने पूरा करना है। पहला आता ब और न, क्या बना हुआ है ये? बटन, तो क्या लग जाएगा? ट लग जाएगा यहाँ पे, बटन। अब यहाँ पे ये क्या है? बकरी है ना, तो ब र डैश है और री है, तो क्या आ जाएगा? बकरी का आ जाएगा यहाँ पे बकरी। ये क्या है? टोकरी, ये टो लिखा हुआ है और री लिखा हुआ है, तो बीच में क्या आ जाएगा? क, टोकरी। हो गया क्लियर? अब इधर की फोटोग्राफ्स देखेंगे आप, उसके अनुसार ही ये क्या है? आदमी, आ और डैश मी, क्या लग जाएगा इसमें? द लग जाएगा, आदमी।
ये क्या कर रहे हैं? आराम। आ, रा, म, आराम। ये क्या है? कलम। क डैश म, क ल म, कलम। हो गया क्लियर? तो आपने चित्रों के द्वारा इन खाली जगह को भरना है। इसके द्वारा हमने शब्दों को लिखना है। क्लियर हो गया सब बच्चों को? नेक्स्ट पेज पर आ जाइए। नेक्स्ट पेज पर प्रश्न नंबर छः, यहाँ पर चित्र दिए हुए हैं, ध्यान से देखिए, चित्र हैं ये, है ना। इन चित्रों को आप प्रश्न पढ़ेंगे। प्रश्न नंबर छः, नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और वाक्य बनाइए। इन चित्रों को देखकर हमने वाक्य बनाना है। यहाँ पर मैंने वाक्य बना रखा है, लेकिन आप थोड़ा सा वाक्य में हेरा फेर हेर फेर भी कर सकते हो। हेरा फेरी नहीं, हेर फेर भी कर सकते हो, यानी कि अपनी तरफ से भी बना ठीक कर सकते हो, दूसरे ढंग से भी लिख सकते हो इसे। जैसे यहाँ पर मोर कहाँ बैठा है? डाली पर बैठा है, तो मैंने लिखा है मोर डाली पर बैठा है। ठीक है। अब ये मछली कहाँ है? पानी में है। मछली क्या कर रही है? मछली पानी में तैर रही है। अब ये तैर रही है ना मछली, तो हमने इसको लिखा है मछली पानी में तैर रही है। ठीक है। अब ये देखिए, ये लड़की क्या कर रही है? पढ़ रही है लड़की। ठीक है। तो हम, क्योंकि अगर लिख रही होती, हाथ में पेन होता, लिख रही होती, तो हम कहते हैं कि लिख रही है, नहीं, लेकिन अब ये क्या है? किताब रखी हुई है और किताब को देख रही है, हाथ किताब के ऊपर है, तो लड़की पढ़ रही है। अब वाक्य जब लिखते हैं तो उसके बाद पूर्ण विराम लगाना बहुत ज़रूरी है। पूर्ण पूर्ण विराम किसको बोलते हैं? ये पूरे डंडे को, एक जो खड़ी लकीर है इसको पूर्ण विराम बोलते हैं। तो पूर्ण विराम लगाना बहुत ज़रूरी है, वाक्य ख़त्म होने का पता चलता है। नेक्स्ट है, ये क्या है बच्चा? क्या कर रहा है? झूल रहा है, झूला झूल रहा है या झूल रहा है, तो तब भी तो लड़का झूल रहा है। यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं, लड़का झूला झूल रहा है। अब देखिए इसमें वाक्य में हम सिंपल भी लिख सकते हैं कि लड़का झूल रहा है या फिर लड़का झूला झूल रहा है। तो दोनों वाक्य जो है वो शुद्ध हैं, कोई गलती नहीं है। आपने ध्यान देना है बस, झूला झूला और झूल में दोनों में बड़े ऊ की मात्रा का प्रयोग होता है और पूर्ण विराम वैसे ही लगाएंगे। इस प्रकार से आपने देखा कि हमने जो है चित्रों को देखकर फिर उसको वाक्य में उसके वाक्य बनाए हैं। बिल्कुल आसान है वाक्य बनाने भी, और चित्र देखो और उसके साथ अपनी भाषा में, सरल भाषा में आपने वाक्य को बनाना है। नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर सात।
पाठ बहादुर दोस्त में दीपक का दोस्त लालू बहुत बहादुर था। आप भी अपने दोस्त या ये जो डंडा सा लगा होता है, इसका मतलब क्या होता है? या सहेली के बारे में कोई तीन बातें लिखिए। लड़के अपने दोस्तों को दोस्त बोलते हैं, बॉय दोस्त हो गया। और लड़कियों की लड़की सहेली जो होती है उसको सहेली बोलते हैं, लड़की है तो सहेली बोलेंगे। तो ये लड़का और लड़की की पहचान होती है कि इनके दोस्तों को क्या बोलती हैं। ठीक है, इसके बारे में जो बातें आपको अच्छी लगती हैं, जो बताती हैं कि वो बहादुर थी, कैसे बहादुर थी, तीन बातें हमने लिखनी है। यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर मैं कुछ तीन बातें लिखी हुई हैं, आप ये भी लिख सकते हैं। और इसके अलावा भी जो आपको लगती है कि मेरे दोस्त में ये क्वालिटी है, ये बातें जो है बहादुर है मेरा दोस्त, इस तरह से भी वैसे भी लिख सकते हो आप। ठीक है, तो आपने अपने वाक्य भी बना सकते हो या फिर इस उदाहरण में से भी आप लिख सकते हो। जैसे यहाँ पर नंबर एक पर लिखा है, मेरी दोस्त बहुत अच्छी है। तीन बातें बतानी है आपने कि मेरी दोस्त बहुत अच्छी है। दूसरा वाक्य मैंने बनाया, मेरी दोस्त सबकी मदद करती है। मदद सहायता भी लिख सकते हैं यहाँ पर, मदद भी करती है। ठीक है, मेरी दोस्त सबकी मदद करती है, ये बात आपको अच्छी लगती है अपने दोस्त की। फिर तीसरी बात यहाँ पर, मेरी दोस्त बहुत दयालु है। दयालु, दया करने वाली है ना, सबकी सहायता करने वाली, दया रखती है, सबके प्रति दया रखती है, उसको दयालु बोलते हैं। ठीक है, तो आप ये तीनों वाक्य ऐसे भी लिख सकते हैं, इसके अलावा भी जो है आप इन वाक्यों का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कह देते हैं कि मेरा दोस्त मेरी पढ़ाई में सहायता करता है, मेरा दोस्त कभी मुझे किसी काम के लिए मना नहीं करता, मेरा दोस्त मेरी पढ़ाई में, ये तो हो गया ना, मेरा दोस्त मेरी पढ़ाई में सहायता करता है, मेरा दोस्त अपनी मम्मी के साथ या अपने माता पिता के साथ काम में हाथ बटाता है या उनकी मदद करता है। ठीक है, तो इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। तो ये वाक्य आप अपने ढंग से बता सकते हो कि आपको जो आपके सहेली या दोस्त में बातें अच्छी लगती है, बातें उनकी बहुत पसंद है, उन बातों को आप लिख सकते हो। तो इस प्रकार से आपको कोई मुश्किल नहीं आएगी। तो ये पाठ आपका यहाँ पर ख़त्म होता है। नेक्स्ट मिलेंगे कल। Thank you.